हेलो फ्रेंट्स आपका मेरे चैनल में स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं गाजल का हल्वा आई ये हम देखते हैं गाजल का हल्वा बनाने में क्या क्या लगी का तो शुरू करते हैं हमने ये एक कट अब हम उसमें गी डालेंगे जब तक हमारा गी मेल्ट होता है हम वेट करेंगे हमारा गी मेल्ट हो चुका है अब हम इसमें गाजल डालेंगे अब हम इसमें घी में अच्छे से मिक्स करेंगे गाजर अच्छे से मिक्स हो चुका है अब हम इसे 5 मिनट के लिए लो कलें पे पकाएंगे ढपकर 5 मिनट हो चुका है यह देखिए हमारे गाजर का तो तो थोड़ा सा चेंज हो गया है अब हम इसमे मिल्क आड करें अब हम इसे 10 मिनट के लिए ढग कर पकाएंगे और बीच बीच में हम इसे चलाते रहेंगे 10 मिनट हो चुका है आई हम देखते हमारा गाजर अच्छे से पका है या ने यह देखिए गाजर ने दूद को अच्छे से सोप कर लिया है अब हम इसमे शक्कर आड करेंगे अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसे फिर से 10 मिनट के लिए डखकर पकाएंगे यह देखिए गाजर ने कितना पानी छोड़ा है यह पूरी शक्कर अच्छे से मेल्ट हो चुकी है अब हम इसे डखकेंगे नहीं अब इसे हम फोल कर इसका पानी जनने तक इसे पकाएंगे यह देखिए हमारा गाजर का हल्वा कितने अच्छे से पक चुका है इसका कितना अच्छा कलर आया है अब हम इसमें इलाइची कॉर्डर डालेंगे और सब पुरा ड्राइफुच टालेंगे इसे अच्छे से चलाके मिक्स करते हैंगे इलाइची कॉर्डर से गाजर के हल्वा में बहुत अच्छा फ्लीवर आता है अब इसे पांच मिटे के लिए और भूनेंगे फिर यह हमारा गाजर का हल्वा खाने के लिए तयान हो जाएगा इसमें स्कर्ब कर दो हमारा गर्म गर्म काचर के लिए बिल्कुल तयार है और इसे सर्दियों में खाने का तो मज़ा ही कुछ है और स्नोफॉल में तो बहुत ही ज्यादा मज़ा आता है हुआ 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 है